नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। आज की वीडियो में हम जानेंगे श्री राम लल्ला सरकार की मूर्ति में भगवान विष्णु के दस अवतार के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे मत्स्य अवतार के बारे में। दस अवतारों में से प्रथम अवतार है मत्स्य अवतार। इस अवतार में भगवान विष्णु जी ने इस संसार को भयानक जल प्रलय से बचाया था। साथ ही उन्होंने हयग्रीव नामक दैत्य का भी वध किया था, जिसने वेदों को चुराकर सागर की गहराई में छिपा दिया था। नंबर दो, कूर्म अवतार। कूर्म अवतार को कच्छप अवतार यानी कि कछुआ के रूप में अवतार भी कहते हैं। कूर्म अवतार में भगवान विष्णु जी ने क्षीर सागर के समुद्र मंथन के समय मंदार पर्वत को अपने कवच पर संभाला था। इस प्रकार भगवान विष्णु मंदर पर्वत और वासुकी नामक नाग की सहायता से देवों एवं असुरों ने समुद्र मंथन करके चौदह रत्नों की प्राप्त की। नंबर तीन, वराह अवतार। यह भगवान विष्णु जी का मानवीय शरीर में धरती पर पहला अवतार था। इस अवतार में शरीर मानव का और मुख वराह के समान था। प्राचीन शास्त्रों में यह कहा जाता है कि विष्णु जी ने यह अवतार दैत्य हिरण्याक्ष का वध करने के लिए लिया था। नंबर चार, नृसिंह अवतार। नृसिंह अवतार सतयुग के चौथे चरण में हुआ था। ये भगवान विष्णु के रौद्र रूप का अवतार है। भगवान विष्णु जी अपने भक्त प्रहलाद को दैत्य हिरण्यकश्यप से बचाने के लिए इस रूप में प्रकट हुए। ये अवतार प्रदोष काल में हुआ था, इसलिए शाम को भगवान नरसिंह की विशेष पूजा होती है। नंबर पाँच, वामन अवतार। सतयुग में असुर बलि ने देवताओं को पराजित करके स्वर्गलोक पर अधिकार कर लिया था। इसके बाद सभी देवता भगवान विष्णु जी के पास मदद मांगने पहुँचे। तभी विष्णु जी ने देव माता अदिति के गर्भ में वामन रूप में अवतार लिया। इसके बाद एक दिन राजा बलि यज्ञ कर रहा था, तब वामन देव बलि के पास गए और तीन पग धरती दान में मांगी।
नंबर छः, परशुराम अवतार। विष्णु जी का छठवां अवतार माना जाता है। परशुराम अवतार को उन्हें आठ चिरंजीवी पुरुषों में से एक माना जाता है। ऐसा मान्यता है कि भगवान परशुराम जी आज भी इस धरती पर मौजूद है। नंबर सात, राम जी। मनु शतरूपा को भगवान का वरदान। इस तरह भगवान विष्णु ने कश्यप अदिति को वरदान दिया, मनु शतरूपा को वरदान दिया और उनके वरदान की पूर्ति के लिए पुत्र रूप में जन्म लिया और श्री राम के नाम से कीर्तिवान हुए और रावण और उसके दैत्य साथियों से धरती को मुक्त किया। नंबर आठ, कृष्ण। कृष्ण अवतार। कंस ने धरती पर जन्म लेकर धरती पर हाहाकार मचा रखा था। इसके अत्याचारपूर्ण शासन से साधु संत कष्ट पा रहे थे। दूसरी ओर शिशुपाल जी पूर्व जन्म में हिरण्याक्ष था, वह भी धरती पर आ चुका था। इन दोनों को मुक्ति प्रदान करने के लिए भगवान श्री कृष्ण ने भाद्रपद महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को अवतार लिया। नंबर नौ, बुद्ध अवतार। बैसाख महीने की पूर्णिमा के दिन भगवान गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। महात्मा बुद्ध को सृष्टि के पालनहार श्री हरि भगवान विष्णु का नौवां अवतार माना जाता है। बुद्ध के जन्म को बुद्ध की जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। नंबर दस, कल्कि। कल्कि अवतार दसवें अवतार और विष्णु जी का भावी या अंतिम अवतार माना जाता है। कल्कि अवतार का अनुमानित चित्र वैष्णव ब्रह्मांड विज्ञान के अनुसार अंतहीन चक्कर वाले चार कालों में से अंतिम कलयुग के अंत में भगवान विष्णु जी के दसवें अवतार माने जाते हैं। पुराणों के अनुसार कलयुग चार लाख बत्तीस हजार साल का होगा और भगवान कल्कि का जन्म कलयुग की समाप्ति पर होगा। पुराणों में यह भी जिक्र है कि भगवान कल्कि का जन्म सावन महीने में शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को संभल नामक स्थान पर विष्णु सहसा नाम के एक ब्राह्मण परिवार में होगा।